तो दोस्तों वैसे तो cooler का motor jam होने के कई कारण हो सकता है, लेकिन दोस्तों cooler का motor jam होने के दो कंडीशन होता है। दोस्तों पहला कंडीशन ये कि आपका जो motor होता है उसके सॉफ्ट को या उसके पंखुड़ी को आप हाथ से घुमाते हैं तो एकदम free घूमता है, लेकिन आप जैसे ही supply dete hain तो आपका motor jam ho jata है, या आप थोड़ा सा धक्का लगाते हैं तो आपका फैन चल जाता है लेकिन अपने आप चलता नहीं है, ठीक है। अब दूसरा कंडीशन ये होता है कि आपका जो motor होता है उसको आप हाथ से घुमाते हैं तो आपको टाइट लगता है, वह free नहीं लगता है, और आप जैसे supply भी देते हैं फिर भी आपको motor jam ही रहता है। तो दोस्तों इन दोनों कंडीशन में क्या-क्या कारण होता है और इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं कंप्लीट आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपका cooler का motor का जो सॉफ्ट है उसको आप हाथ से घुमा रहे हैं या उसके पंखुड़ी को हाथ से घुमा रहे हैं तो free घूम रहा है, लेकिन आप जैसे ही उसको supply दे रहे हैं आपका motor jam हो जाता है। तो दोस्तों इस कंडीशन में जो jam problem होता है इसके पीछे दो कारण हो सकते हैं, मुख्यतः दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण कि इसका जो कैपेसिटर होता है ये वाला, ये वीक हो जाता है या ख़राब हो जाता है, ठीक है। और दूसरा कारण इसका ये होता है कि आपका motor का जो सॉफ्ट और बूश हो जाता है वह ज़्यादा मात्रा में घिस जाता है, जिस कारण से आपका motor में इस तरह का jam problem आता है, ठीक है। तो दोस्तों मान लो कि आपका motor में इस तरह का jam problem आ रहा है तो आपको सबसे पहले इसका कैपेसिटर को चेंज करके देखना है। अगर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, हाथ से घुमाने पर free घूम रहा है, supply देने पर जाम हो रहा है, तो आपको सबसे पहले कैपेसिटर को चेंज करके देखना है, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो आपको क्या करना है, इसका जो यहाँ पर बूश लगा होता है पीछे में दो बूश लगता है आगे पीछे, और ये रॉड आप देख रहे हैं इसे सॉफ्ट कहते हैं, ठीक है। तो सॉफ्ट और बूश ज़्यादा घिस जाता है तो उस कंडीशन में आप हाथ से घुमाते हैं तो free घूमता है, क्योंकि गैप ज़्यादा हो जाता है। Free होने से, घिर जाने से सॉफ्ट ज़्यादा गैप होता है, इस कारण ज़्यादा free घूमता है। और जैसे आप उसको supply dete hain तो इसका सॉफ्ट स्टेटर के साथ चिपक जाता है, जिस कारण से आपका motor jam होता है। इस कंडीशन में आपको बूश और सॉफ्ट को चेंज करने की आवश्यकता पड़ता है, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं कि आपका motor supply देने के पहले आप हाथ से घुमा रहे हैं तो जो आपको जाम लग रहा है, इस तरह से लगा घुमा रहे हैं, जाम लग रहा है, और supply दे रहे हैं फिर भी आपका motor jam है, ठीक है। तो इस कंडीशन का जो कंडीशन में जो jam problem होता है इसके पीछे भी मुख्यतः दो कारण हो सकता है। दोस्तों पहला कारण ये होता है कि आपका motor में ऑयल सूख चुका है, जिस कारण से ऐसा प्रॉब्लम आता है। दोस्तों आप, आपको क्या करना है, ये जो ऑयल सूखने का कारण है उसको आपको ऑयलिंग करना होगा। Motor को अधिक दिनों तक चलाने से ऐसा प्रॉब्लम आता है, ऑयल सूख जाता है, आपका motor jam होने लग जाता है। और दूसरा कंडीशन ये, दूसरा कारण ये होता है कि आपका motor किसी कारणवश आप उसको खोले हैं ऑयल डालने के लिए, चाहे repair करने के लिए या बूस्ट शाफ्ट को चेंज करने के लिए, और खोलने से पहले तो ठीक रहता है, लेकिन लगाने के बाद motor को सेटिंग करने के बाद, फिटिंग करने के बाद उसका, उसमें jam problem आने लग जाता है। उसका हाथ से घुमाने पर free नहीं घूमता और supply देने पर भी चलता नहीं। तो इसके लिए आपको इसका सेटिंग सही से करना पड़ता है। दोस्तों इन दोनों कारणों को आपको कैसे ठीक करना है, इसके लिए motor को खोलना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर motor को खोल दिया है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका जो यहाँ पर बूश लगा हुआ है, बूश के अंदर एक रू जैसा इसका वाशर लगा हुआ है, तो उसको आपको अच्छे से इस तरह से कोई इंजन ऑयल से यहाँ पर भिगो देना है, अच्छे से इंजन ऑयल डाल देना है, ठीक है। तो इस वाले बूश में डालना है और जो दूसरा बूश है दूसरे कैप में लगा हुआ है वहाँ पर भी आपको अच्छे से ऑयलिंग कर देना है। आपका अंदर में जो रुई जैसा लगा हुआ है उसको अच्छे से भिगा देना है, ठीक है। और इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो सॉफ्ट में वाशर लगा हुआ है यहाँ पर भी कुछ बूंदे ऑयल की आपको डालना है आगे में और पीछे में। दोस्तों अगर आपका motor हाथ से घुमाने पर नहीं घूम रहा है और supply देने पर भी नहीं घूम रहा है, तो इस कंडीशन में सबसे पहले आपको इसको खोल कर अच्छे से ऑयल डाल के देखना है, ठीक है। इसके बाद आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अब दूसरा कारण मैं दूसरा कारण भी मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, क्योंकि आपका motor फिटिंग करने के कारण भी जाम हो जाता है। तो दोस्तों आप किसी कारणवश हो motor को खोले हो और खोलने के बाद जब आप उसको डायरेक्ट नट लगाकर टाइट कर देते हैं, उसके बाद आपका motor jam होने लगता है। तो इस कंडीशन में आपको motor का सेटिंग और फिटिंग सही से करना पड़ता है। अगर आप गलत तरीके से सेटिंग करते हैं तो क्या होता है, इसका शाफ्ट स्टेटर के साथ टच होने लगता है, फंस जाता है, जिस कारण से इसका जो रॉड है वह जो शाफ्ट है वह अच्छे से घूमता नहीं है। हाथ से घुमाते हैं तो हमें टाइट लगता है, free घूमता नहीं है। तो इसके लिए आपको सेटिंग ठीक से करना पड़ता है। तो आपको करना क्या है, जैसे कि आपको नट को लगाना है, आपको फुल्ली टाइट नहीं करना है, हाथों से ही इस तरह से ढीला रखना है। लेकिन आप देख सकते हैं हाथों से ढीला रखना है, आपको टाइट नहीं करना है। सेटिंग करने से पहले आपको टाइट नहीं करना है। अब सेटिंग कैसे करना है, आपको इस तरह से सॉफ्ट को पहले घुमा कर देखना है। और ये जो कैप आप देख सकते हैं ऊपर नीचे दो कैप लगा हुआ है, उसको आपको इस डायरेक्शन में एक आगे एक पीछे आपको इस तरह से एडजस्ट करते हुए पहले करके आपको इस तरह से सॉफ्ट को घुमा घुमा कर देखना है। पहले आगे करना है, फिर घुमा कर देखना है, फिर पीछे करना है, फिर घुमा कर देखना है। यानी कि जिस डायरेक्शन में आपका सॉफ्ट free घूम रहा है उसके बाद ही आपको नट को टाइट करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह से घुमाने पर ये टाइट लग रहा है, तो हम उसको फिर वापस से आगे की दिशा में घुमाएंगे इस तरह से, ठीक है। तो अब घुमा रहे हैं तो एकदम free घूम रहा है। तो अब आपको संतुष्ट हो जाना चाहिए कि आपका जो motor फिट हो चुका है। आपको इस तरह से आगे पीछे करते हुए सेट करना है, घुमा घुमा कर देखना है, इसके शाफ्ट को घुमा कर देखना है आपको, और free घूमने लगेगा तो आप इसको पहले हाथों की सहायता से जितना ताकत आप लगा सकते हैं पहले हाथों से ही टाइट करना है। उसके बाद आप किसी टूल या प्लायर की मदद से इसके इस नट को टाइट करना है। अब यहाँ पर भी आपको ताकत से पूरी ज़ोरदार नट नहीं लगाना है, आपको मीडियम रूप से ही टाइट करना है।
आपको एकदम फुल टाइट नहीं करना है, कई बार ज़्यादा नट को टाइट कर देने के कारण भी आपका जो शाफ्ट है वह जाम हो जाता है। तो इस तरह से आपको घुमाकर पहले देख लेना है। अब ये काफ़ी free घूम रहा है। तो दोस्तों जो तरीका मैंने आपको वो इस वीडियो में बताया हूँ उस कंडीशन में उस तरीके को फॉलो कीजिए, आपका motor का jam problem आसानी से ठीक हो जाएगा। तो चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।